वेलकम वेट टो माई चैनल मैं हूँ रिचा मैं आज आपके लिए लाई हूं होम रेमेडी यह है ब्लेक हैड होम रेमेडी है यह इसको अप लगाएंगे तो आपके 7 डेज में है आपके जो ब्लेक हैड्स और वाइट हैं लोज के पास चिन नींचे नहीं होते है इदहर चिन के पास वह सारे ब्लेक हैड्स और वायल हो जाएंगे इससे आप यह प्लिकुल पक्का है इसे हंडिपरसेंट इफेक्टिव है यह आप उसको जरूर लगाए और मुझे बताइ बनाना कैसे है और इसको यूज कैसे करना है ये भी बताऊंगी ब्लेक हेट्स रिमूबर के लिए हमें चाहिए चावल का अटा अल्दी कि शहद और लेमन जूज और रोज वाटर अब हम इसको सब को मिक्स कर लेंगे अल्दी वाले में ही मिक्स कर रहेंगे अल्दी ज्यादा चाहिए चावल का अटा दो चम्मच अब इसमें रोज वाटर डाल देती हूं मैं आप मिलागा देख लिए ज्यादा पतला ना हो थिक रहना चाहिए इसको लेमन जूस आधा लेमन जूसी चाहिए ब्लेक हेट्स पाइट्स बिल्कुल ही इससे रिमूव हो जाएंगे अगर आप इसको रेगुलरी अप्लाई करते हैं तो कि चमच शेयद आप इसको मिक्स कर लेते हैं चरी देखते हैं इसको लगाना कैसे तब कि इतना ही गाढ़ा होना चाहिए यह सी कंसेंट्टे से ऐसी होनी चाहिए जहां आपको ब्लेक हैट्स हैं वहाँ इसको अप्लाई कर लीजिए यहां कि नूज के आसपास कुछ जादा ही होते हैं कि इसकी मोटी लेर लगानी है आपको मैं पूरे चैरे पर नहीं लगाओंगी मैं सिर्फ नूज पर ही लगाओंगी किसी किसी को यहां पर भी होते यहां पर भी लगा सकते हैं मुझे नहीं है लिप्स के नीचे मुझे यहां पर भी नहीं है कभी कभार हो जाते हैं इसको हम लगा के रखेंगे जब तक यह सूख ना जाए हलका हलका सूख जाए फिर इसको रब करके निकाल देंगे हल्दी में एक्टिव एक्टिरियल प्रोपर्टीज होती है जो कि आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छी है और इसमें चावल का आटा डाला है उससे आपकी स्किन को ब्राइटनिंग तो मिलेगी ही टाइटन भी कर देता है ना वह चावल का आटा से टाइट भी हो जाएग आपकी जो ओपन पोर्स हो जाएंगे इसको आप टाइट कर लिए इससे टाइट हुए हो जाएंगे और इसमें वह शहद भी डाला हुए है वह भी आपकी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है वह आपकी स्किन को ड्राय नहीं करेगा हाइड्रेट रखेगा और मैंने इसमें गुलाब जल भी डाला है रोज वॉटर उसको वह आपकी स्किन पर पिएज लेविल को मैंटें करके रखेगा इसको मैं थोड़ी दिर में मिलती हूँ आपसे तब मैं दिखाऊंगी कि इसको रख कैसे करना है कैसे निकालना है देखिए फ्रेंट्स दसमेट हो गए हैं अब ऐसे ऐसे आप रख कर लीजिए हलके हलके हाँ तो ऐसे ही सूखेगा यह ज्यादा नहीं ड्राय होगा क्योंकि क्याने सेह, पिछछा सर्द्स है хочу क्या इसे रख करते जाएं आप nhất है कि आपको हल्की सी इचिंग सी होगी क्योंकि इसमें लेमन जूस पड़ा हुआ है तो इससे आपके ओपन पॉर्स में जाके वो डीपली क्लीन इसको कर देगा आपके जो ब्लैक हैट्स वाइट से होंगे तो हल्के हल्के हाथों से ऐसे करते रही है और साफ कर लीजे और फिर इसको धुल लीजे इसी तरह मसाज करने हैं आपको ऐसे हल्के हल्के हाथो चलिए मैं धुल के आती हूं तो गास देख लिया ना आप लोगोंने यह कैसे मैंने इसको बनाया है कैसे लगाया है और यह आपकी चेरे पर कैसे एफेक्ट देख दिए है ब्लैक हैट्स हो जाएंगे बिल्कुल 100% गारंटी है यह मेरी आप लोग मुझे कमेंट जरूर करके बताईएगा कि आपको यह कैसा लगा यह होमेड है इसलिए सब आप च नहीं डाली है जो घर मिल जाएगा उसलिए 이ुए आपको जरूर देखिए किas तरह इसलिए शासी में नहीं मिलेगा अई। किस तरह से आपको बताई करना यह साथ जैए आपको आपकोश्ताए qualify किया है अबड़ के अधर यह आप को आपको नरे अप स्बसक्राइब की आप जरूर देखिए कि आपको इसमें किस तरह से आपको लगाना है, किस तरह से अपलाई करना है, यह सब मैंने आपको बता दिया है, आप अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और यह विर्फुर्ट फ्री है और के कहते हैं बेल आइकन को आप जरूर प्रेस कीजिए क्योंकि मैं जब भी आप कोई नए वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास वो पहुंच जाए चलिए फ्रेंड्स बाई